यह पूरे देश के अंदर हम लोग देख रहे हैं कि किस तरह से जूटे केसिज लगा लगा के विपक्ष को के निताओं को पार्टियों को विपक्षी लोगों को एक तरह से निश्क्रिय करने की कोशिश की जारी है डरानी की कोशिश की जारी है कई लोगों को तोड़ तोड़ के बीजेपी अपनी पार्टी में शामिल कर रही है ये जंतंत्र के लिए अच्छा नहीं है एक तो ये है दूसरी बड़ी बात जो मैं देख रहा हूं वो ये की केवल नेताओं नेताओं को विपक्षी नेताओं को टार्गेट नहीं किया जा देश भर में बिजनसमेन को भी बहुत बुरी तरह से टार्गेट किया जा रहा आज बड़ा दुख होता है कि पिछले पांसाथ साल के अंदर लगबग 12-13 लाक हाई नेट वर्थ इंडिविजूल्स का मतलब जो बहुत अमीर लोग थे जो देश में इंवेस्टमेंट करते थे जो इंडस्ट्री चलाते थे जो बड़े बड़े वयपार चलाते थे हजारों लाघों को रोजगार देते थे उन्होंने भारत की नागरिक्ता छोड के विदेशी नागरिकता ले लिया है वह भारत छोड़कर चले गए अपने से बिसनस यहां पर बंद कर दिय decrease in income टास चोड़ रखा है, CBI चोड़ रखिए, ये पूरे देश के अंदर जो डर का माहौल पैदा किया हुआ है, केवल पॉलिटिक्स में नहीं, बिजनेस में, व्यपार में, इंडस्ट्री में, जो पूरे देश के अंदर एक डर का माहौल है, ये देश के लिए अच्छा नहीं है, देश तरक्या कर सकता हम चाहते हैं कि हम चाइना से कॉइटिशन करें चाइना से कमपॉटिशन कैसे करेंगे चाइन उस जोगन सब खूब तरक्की करें इंडस्ट्री खूब तरक्की करें भैका माहौल खतम होना चाहिए तभी तो देश आगे बढ़ेगा राहूल गांदी की जब सुझसरता आगा यह आपने खुल कर सपोर्ट किया लेकिन जो संजे सिंग के मामले में कॉंग्रेस जो है शर्तों के साथ ना क priced ले विजली को गोटाला ऑगया हेँब करोड़े का उसमें कुछ निकला फिर बोले सडकों के बनाने में घोटाला विज swoje मजिन पानी गोटाला हो और पूछनिय आप ये दिरे दीरे पता चल रहा है अरो के सब लोगों कि पूरा शराब घोटाला भी फर्जिए मैं तो शराब घोटला बंद जाएगा एक और ले आएंगे मतलब इनको पूरा टाइम इनको केवल और केवल लोगों को एजनसी में और इन सारी जाचों में उलजा के रखना है काम ना खुद कुछ काम करेंगे ना लोगों को कुछ काम करने के बयान के अधार पर कल स्प्रिम कोट मे टॉर्चर करकर के बयान दिये गए हैं लोगों को जबरदस्ती करकर के बयान दिये गए हैं सारे बयान जूट हैं कुछ ही नहीं लेकिन मैं तो यह कह रहा हूँ अभी तो यह देख ले ना थोड़े दिन में शराब गोटाला खाता कहेंगे शराब गोटाले में कुछ नहीं मिला फिर एक और में या ले आएंगे कोई अन्त थोड़ी है नियत खराब है इन लोगों की काम करने नहीं देना चाहते दिल्ली में इतने काम हो रहे हैं आप भी काम करो ना आपका बड़पन इस चीज में है कि केजरी वाल ने हजार स्कूल बनाए आप दो हजार स्कूल बना बनाने देंगे इसको यह बड़पन थोड़ी है ऐसे देश तरक्की थोड़ी करेगा आप काम खुद नहीं करते 24 घंटे केवल और केवल एजनसी एजनसी इसकी पार्टी तोड़ दी उसके सरकार गिरा दी उसको जेल भेज दिया उसको डरा धंका के अपनी पार्टी यह क् रद्रा देशकेंदे